हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी को मेरे टेक्निकल चैनल में। तो आज हम बात करेंगे copyright के ऊपर कि copyright क्या होता है, copyright strike कब आता है, copyright strike कितने प्रकार के होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आप जैसे कोई वीडियो क्रिएट करते हैं, कोई कंटेंट क्रिएट करते हैं या कोई फोटोग्राफी लेते हैं, उस पर आपका अधिकार है, आपके परमिशन के बिना उसे कोई यूज नहीं कर सकते हैं। यदि कोई पर्सन आपके परमिशन के बिना आपके कंटेंट को यूज़ करते हैं तो आप यूट्यूब एक्ट के तहत उस पर एक लीगल एक्शन ले सकते हैं। कोई बार-बार copyright का वायलेशन करता है तो आप कोर्ट से उस पर केस भी कर सकते हैं। यदि आप बिना परमिशन के किसी का कंटेंट यूज़ करते हैं तो आपके चैनल पे किस प्रकार का इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, चलिए देखते हैं। पहला है copyright क्लेम। Copyright क्लेम कब आता है? Copyright क्लेम तब आता है जब आप किसी ऐसे कंटेंट को यूज कर रखे हैं जिसको यूट्यूब की तरफ से एक कंटेंट आईडी मिला हो, जैसे कि सॉन्ग, मूवी वगैरह। जब आप ऐसे कंटेंट को यूज करते हैं तो आपके वीडियो पर इंक्लूड copyright क्लेम लिखा हुआ आता है। इसके फ़ायदे की बात करें तो आपका वीडियो डिलीट नहीं होता है, आपके चैनल पे स्ट्राइक नहीं आता है। यदि नुकसान की बात करें तो आपके चैनल पर जो मोनेटाइजेशन होता है उस वीडियो का, उस वीडियो पर जितने भी अर्निंग होगी उस वो सारे अर्निंग उसके रियल ऑनर के पास चला जाता है। यदि आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है और आप उस वीडियो को मोनेटाइज करते हैं तो आपका चैनल को डीमोनेटाइज भी कर दिया जाता है। दूसरा है copyright मोनेटाइजेशन शेयरिंग। यदि आप किसी का कंटेंट यूज़ करते हैं, लाइक आप वीडियो यूज़ करते हैं तो उस पर जितनी भी अर्निंग होगी उसका 50% आपके पास रहेंगे और 50% उनके पास जाएंगे जो उस कंटेंट का ऑनर है। तीसरा है copyright strike. Copyright strike एक सबसे डेंजरस स्ट्राइक है। ये अगर आपके चैनल पे तीन महीना में तीन बार आ जाता है तो आपके चैनल को यूट्यूब कम्युनिटी की तरफ से सस्पेंड कर दिया जाता है, चाहे वो चैनल छोटा हो चाहे वो चैनल बड़ा क्यों ना हो। यदि आप किसी का कंटेंट यूज़ करते हैं और आप चाहते हैं कि मेरे चैनल पे स्ट्राइक ना आवे तो इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से जाके देख सकते हैं।